Current affairs 15-16 March की घटनाओं में आपका पुनः स्वागत है। इसमें हम उन्हीं घटनाओं को शामिल करते हैं जो परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं और विशेषकर PCS Pre 2023 की परीक्षा के लिए जो 14 मई को होने वाली है उसके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें करंट की घटनाओं को शामिल करते ही हैं। इसके अलावा एक स्टैटिक gs जो हर एग्जाम में लगभग आता ही आता है उसको शामिल करते हैं। तो आज हम उसके लिए मॉडर्न इंडिया का एक टॉपिक शामिल कर रहे हैं, bombay plan. इसके बारे में कुछ डिटेल बताएंगे पूरा जो है, और जो current affairs की घटनाओं में उनको उनका जो सबसे महत्वपूर्ण न्यूज़ है या उनकी इसकी आज की जो सबसे इम्पोर्टेंट घटना है वो saraswati samman। ये हर बार पूछी जाती है, जब भी आता है तो saraswati samman से संबंधित क्वेश्चन आता ही आता है। ये 2022 का दिया गया है लेकिन अभी दिया गया है तो इसलिए जो भी एग्जाम आएगा इसमें पूछा जाएगा। ये दिया गया है shivsankari, ये तमिल साहित्यकार हैं shivsankari, और इनका जो तमिल संस्करण है एक दो घंटों में प्रकाशित है suryavanshm, इसके लिए दिया गया है suryavanshm के लिए। ये एक बच्ची के लेखिका बनने की कहानी है पूरी दो घंटों में, और इसके अलावा सात दशकों का सामाजिक परिवर्तनों का अनुक्रम इसमें दिया हुआ है suryavanshm में। और इस बार जो है saraswati samman shivsankari को suryavanshm के लिए दिया गया है। ध्यान रखिएगा, ये परीक्षा में रखा हुआ है। इस अब देख लेते हैं saraswati samman किसके द्वारा दिया जाता है, तो kk virla foundation द्वारा दिया जाता है। kk virla foundation, Birla foundation द्वारा दिया जाता है। इस बार ये दिया गया है तमिल साहित्यकार तमिल संस्करण suryavanshm के लिए kk virla foundation द्वारा दिया जाता है। ये इसकी राशि पंद्रह लाख रुपए है। व्यास सम्मान की चार लाख है, इसकी पंद्रह लाख है। ये उच्चतम सम्मानों में, साहित्य के उच्चतम सम्मानों में माना जाता है। इसके अलावा ये जो शुरू किया गया है उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है और लगभग हर साल ये दिया जाता है। तो इस बार ध्यान रखिएगा, shivsankari को उनके suryavanshm के लिए दो घटनाओं में है और तमिल संस्करण के लिए दिया गया है, तमिल साहित्यकार हैं। और इसके अलावा एक इनकी एक उपलब्धि और है, इन्होंने अपनी कहानियों उपन्यासों को कैसेट के माध्यम से, अपनी ऑडियो वीडियो कैसेट के माध्यम से लोगों को या इस तरह से अपने लोगों को बताने के लिए इन्होंने अपने ऑडियो वीडियो कैसेट जारी किए। इस तरह करने वाली ये पहली लेखिका हैं और इनके कैसेट्स ब्रिटेन के म्यूजियम में भी रखे गए हैं। ये चौथी ऐसी लेखिका हैं भारत की जिनके इस तरह कैसेट या ऑडियो वीडियो कैसेट वहाँ पर ब्रिटेन में रखे गए हैं। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, तो ये देख लीजिए। इसमें shivsankari तमिल साहित्यकार हैं, suryavanshm के लिए दिया गया है, तमिल संस्करण है इसका। saraswati samman 2022 का दिया गया है, अभी दिया गया है। ठीक, अगला है gulabi gang के परिधान लंदन म्यूजियम में। gulabi gang आपने नाम सुना होगा। gulabi gang एक मूवी आई थी, माधुरी दीक्षित अभिनीत थी। ये इसमें कह सकते हैं कि नायिका प्रधान फिल्म है gulabi gang. इसमें जो, जो इसकी नायिका थी, वास्तव में जो नायिका थी, मूवी में नहीं, वास्तव में जो नायिका थी उसका नाम था संपत पाल। अभी भी है, संपत पाल नाम है उनका, संपत पाल। 2006 की घटना है जब इनके पति को, एक महिला थी उसके पति को बैठा लिया गया था थाने में। इन लोगों ने 300 महिलाओं को लेकर के थाना इन्होंने घेर लिया। इसके अलावा बिजली की समस्या होने पर बिजली दफ्तर में एसडीओ को बंद कर दिया। तो कई घटनाएं हुई और इन्होंने अपने प्रतिरोध के माध्यम से पूरे क्षेत्र में प्रशासनिक अधिकारियों को या कह सकते हैं कि घूसखोरों को या अपने लोगों के फ़ायदे के लिए उन्होंने काम करना प्रारंभ किया। और इसका जो बेनिफिट या कह सकते हैं कि इसके पुरस्कार के स्वरूप में इनके जो वस्त्र हैं, gulabi gang हम जानते हैं, गुलाबी रंग की साड़ी, ब्लाउज और पेटीकोट एक केनसिंगटन डिजाइन संग्रहालय ब्रिटेन में रखे जाने के लिए मांगे गए हैं। इनके वस्त्र हैं, संपत पाल जी के वस्त्र हैं। कौन-कौन से? साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट जो है और एक डंडा ये मांगा गया है वहाँ रखने के लिए। वहाँ पर प्रतिरोध के प्रतीक के फलस्वरूप, प्रतिरोध के प्रतीक के रूप में इसको रखा जाएगा वहाँ पर। अगला है, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन ने परमाणु पनडुब्बी समझौता किया है अभी हाल में परसों। परमाणु पनडुब्बी समझौता विशेषकर हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थिरता लाने के लिए। हम जानते हैं हिंद प्रशांत क्षेत्र किस, कौन अपने वर्चस्व के लिए लगातार यूज कर रहा है हिंद प्रशांत क्षेत्र को? चीन। चीन ताइवान में कभी, कभी कोरिया से, कभी जापान के द्वीपों से, मतलब इसका विवाद चलता ही रहता है। और इस क्षेत्र में ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और अमेरिका, यूएसए के प्रधानमंत्री जो राष्ट्रपति जो बाइडन, अमेरिका, ब्रिटेन के ऋषि सुनक और ऑस्ट्रेलिया के एंथनी अल्बानीज, इन तीनों ने समझौता किया है। इसके फलस्वरूप ऑस्ट्रेलिया को तीन परमाणु पनडुब्बियाँ पनडुब्बियाँ वर्जीनिया श्रेणी की दी जाएंगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो दो पनडुब्बियाँ और दी जाएंगी। ये काफ़ी दिनों बाद तकनीक सम, तकनीकी समझौता किया जा रहा है। तीस वर्षों बाद अमेरिका कोई तकनीकी समझौता इस तरह से कर रहा है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में इस जो डील हुई है ये अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इस पर चीन की प्रतिक्रिया है कि ये एनपीटी या परमाणु अप्रसार संधि का ये उल्लंघन है। लेकिन इस क्षेत्र में अमेरिका कहना इस क्षेत्र में अस्थिरता के लिए ये करना बहुत ज़रूरी है और चीन के प्रसार को रोकना बहुत ज़रूरी है। अगला है पेरुमल मुरुगन, ये तमिल साहित्यकार हैं। इनका एक उपन्यास है पायरे, इसे बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। ये तभी आएगा एग्जाम में जब अगर एक पुरस्कार जीतता है मुरुगन पेरुमल मुरुगन का उपन्यास पायरे अगर जीतता है तो आपकी परीक्षा में रखा हुआ है। अब आते हैं स्टैटिक gs, हमने बताया था bombay plan, ये 1944-45 में भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए आठ बम्बई के आठ उद्योगपति थे और बम्बई के नहीं, उसमें शीर्ष देश के शीर्ष आठ उद्योगपतियों ने एक प्लान बनाया था, एक उद्देश्य को लेकर बनाया था। वो उद्देश्य, वो आठ उद्योगपति जो उस समय थे चौवालीस पैंतालीस में, वो आठ उद्योगपति थे Purushottam Das Thakur, J R D Tata, G D Birla, Lala Shriram, Kastur Bhai Lal Bhai, A D Shroff, Ardeshir Dalal, John Mathai. इतने लोगों ने, इन आठ पूंजीपतियों ने एक प्लान बनाया भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए, इसे bombay plan कहा गया है। ये मॉडर्न इंडिया भी का भी क्वेश्चन है और इकोनॉमिक्स का भी क्वेश्चन है। उन्नीस सौ चौवालीस में ये भी पूछा था bombay plan कब आया, उन्नीस सौ चौवालीस में। मिलाने वाले क्वेश्चन में, मैचिंग वाले क्वेश्चन में कभी-कभी आ जाता है। तो ये bombay plan उन्नीस सौ चौवालीस में आया था। इसमें अब बॉम्बे के ये दो पाँच आठों जो है बॉम्बे के थे, बॉम्बे के पूंजीपति, और ये पूरे देश के उस समय, आज भी हम नाम सबका जानते ही हैं, देश के पूरे, पूरे देश के सर्वोच्च अर्थ अर्थव्यवस्था संभालने वाले लोग थे। तो इन्होंने किया, इसका उद्देश्य था कृषि पुनर्संरचना, कृषि की पुनर्संरचना करना, जो कृषि ब्रिटेन के औपनिवेशिक अपनो औपनिवेशिकरण के पश्चात ध्वस्त हो गई थी, एक कच्चे माल के प्रसार के रूप में यूज करने की जाने लगी थी, उस कृषि का पुनर्संरचना करना या पुनर्नवीकरण करना इन, इसका उद्देश्य था। दूसरा था मध्यम, लघु और स्मॉल उद्योग, कुटीर उद्योग को बढ़ावा देना, जिससे लोगों को फिर रोजगार, जो भारतीय मलमल था, हथकरघा उद्योग था, कुटीर उद्योग था, ध्वस्त हो गया था। ब्रिटेन ने अपने सूती वस्त्रों के या अपने मिल के बने वस्त्रों को भारत में प्रचार प्रसार के लिए इन भारतीय कुटीर उद्योग को एकदम नष्ट भ्रष्ट कर दिया था, उसको पुनः बढ़ावा देना। तीसरा था उपभोक्ता वस्तुओं का विनिर्माण। उपभोक्ता वस्तुएं जो कि उसमें औद्योगिकरण हुआ नहीं था तो उपभोक्ता वस्तुएं नहीं बन रही थी, उनका विनिर्माण करना, उनको भारत में बना करके ताकि लोगों को कम कीमत पर अच्छी चीज़ें मिल सकें, वस्तुएं मिल सकें। और एक और था जो महत्वपूर्ण था, पंद्रह वर्षों में लोगों की जो आय थी वो आय पैंसठ रुपये से एक सौ तीस रुपये करना, पैंसठ रुपये से एक सौ तीस रुपये करना पंद्रह वर्षों में। तो आज का current affairs, daily current affairs का क्लास बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो like, subscribe and share. Study आप study with Sharan IAS को अगर आपने सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.